Hello friends, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं jhinga biryani यानी कि prawns biryani की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। jhinga biryani बनाने के लिए हमने डेढ़ किलो प्रॉन्स यानी कि झींगे लिए हैं। हम इसका मैरिनेशन तैयार करेंगे। तो मैरिनेट करते वक्त हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून नींबू का रस। साथ ही में हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसालों में ऐड करेंगे एक टीस्पून भर के लाल मिर्च पाउडर और ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। साथ ही में इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून नमक। सारे मसालों को हमने प्रॉन्स के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे। यहाँ पर हमने एक पैन में 150 ml तेल अच्छे से गरम कर लिया। इसमें हम कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। खड़े मसालों में हमने लिया है एक तेज़पत्ता, एक फूल चक्री, दस काली मिर्च, एक दालचीनी और हाफ टी स्पून जीरा। कुछ सेकंड तक खड़े मसालों को तेल में सोटे करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे चार मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। और तेल में हम टमाटर को तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़े सॉफ्ट ना हो जाए। टमाटर जब सॉफ्ट होने लगे तब हम इसमें सूखे मसाले ऐड कर देंगे। एक टीस्पून नमक, दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून बिरयानी मसाला। देखिए बिरयानी मसाला आप किसी भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे दो टीस्पून धनिया पाउडर और इसमें ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर हम इन मसालों को कुछ देर तक भून लेंगे। मसालों को हमने पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर भून लिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे सौ ग्राम दही। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे नारियल का पेस्ट। तो हमने एक नारियल को मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर हम इसे 10 मिनट के लिए पकाएंगे।
लो फ्लेम पर हमने इसे 10 मिनट के लिए अच्छे से पका लिया और बीच बीच में हमने इसे चेक भी किया था। अब देख सकते हैं कि मसाले अच्छी तरह भुन चुके हैं और इसका तेल भी सरफेस पर आने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे मैरिनेट किए हुए प्रॉन्स। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो हमने 750 ग्राम प्याज को तेल में गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लिया। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर इन मसालों के साथ हम प्रॉन्स को पाँच से सात मिनट के लिए पकाएंगे। देखिए, प्रॉन्स ऐड करने के बाद हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। लो फ्लेम पर सिर्फ पाँच से सात मिनट के लिए ही इसे पकाएंगे, क्योंकि ओवर कुक हो जाने की वजह से प्रॉन्स हार्ड हो जाते हैं। बस पाँच से सात मिनट के बाद हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और बिरयानी के लिए चावल बॉईल कर लेंगे। चावल बॉईल करने के लिए हमने तीन लीटर पानी लिया है। इस पानी में हम ऐड कर देंगे पाँच लौंग, पाँच काली मिर्च और एक दालचीनी। साथ ही में ऐड कर देंगे एक तेज़पत्ता और ऐड करेंगे तीन टीस्पून नमक और हाई फ्लेम पर पानी को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। पानी जब अच्छे से उबल जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे सोक किए हुए बासमती चावल। हमने एक किलो बासमती चावल को दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह धोने के बाद आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। इसे एक बार चला लेंगे और हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद मीडियम फ्लेम पर पंद्रह मिनट तक चावल को बॉईल करेंगे। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद हमने गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया और मीडियम फ्लेम पर हमने इन चावल को पंद्रह मिनट के लिए और बॉईल किया। आप देख सकते हैं कि चावल 80 परसेंट तक बॉईल हो चुके हैं। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करके चावल का ज़्यादा का पानी निकाल देंगे। बिरयानी का मसाला हमने तैयार कर लिया, चावल भी अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। अब हम बिरयानी को दम करने की तैयारी कर लेंगे। तो बिरयानी को दम करने के लिए इस तरह का हमने एक बड़ा बर्तन लिया है। इसमें हमने बॉईल किए हुए चावल की आधी क्वांटिटी ऐड कर कर उसकी एक लेयर बना ली है। चावल की एक लेयर अच्छे से सेट हो जाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ बिरयानी का मसाला और इसे भी हम अच्छे से सेट करके इसकी एक लेयर बना लेंगे। बाकी के बचे हुए चावल इसमें ऐड कर देंगे और इसकी भी एक लेयर बना लेंगे। मसाले और चावल की लेयर अच्छी तरह सेट करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे फूड कलर। देखिए, फूड कलर आप अपनी पसंद से कोई सा भी ऐड कर सकते हैं। हमने इसमें ऐड किया है ऑरेंज, येलो और ग्रीन फूड कलर। अब हम इसे गार्निश करेंगे। तो गार्निशिंग के लिए हम इसमें ऐड कर रहे हैं फ्राई की हुई प्याज।
साथ ही में ऐड कर देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और पुदीना। अब ऐड करेंगे दो टेबलस्पून घी। देखिए, आप इस स्टेज पर इसमें एक टेबलस्पून जितना रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे कवर करके दो मिनट तक गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और दो मिनट के बाद हम गैस की फ्लेम को लो करके लो फ्लेम पर इसे आधे घंटे के लिए दम करेंगे। देखिए, बिरयानी को दम करते वक्त नीचे तवा रखा जाता है, लेकिन हमने जो बर्तन लिया है उसका तला ऑलरेडी थोड़ा मोटा है, इसलिए हमने यहाँ पर तवा नहीं रखा। देखिए, हमने इसे अच्छे से दम करने के बाद गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया और 10 मिनट तक हमने इसे ऐसे ही रहने दिया। 10 मिनट के बाद हमने इसकी लीड को हटाया है। ऐसा करने से क्या होगा कि बिरयानी के चावल जो है वो बिल्कुल खिले हुए होंगे। तो खाने के लिए तैयार है prawns biryani. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।